दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार के सभी स्कूल, कॉलेज और कोचिंग संस्थान 21 जनवरी तक रहेंगे बंद, पहले की तरह चलेगी ऑनलाइन क्लासेस। जी हाँ, कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए बिहार सरकार ने नई गाइडलाइन जारी की है। अब 21 जनवरी तक बिहार के सभी स्कूल, कॉलेज और कोचिंग संस्थान बंद रहेंगे। पहले की तरह ही ऑनलाइन क्लासेस चलेगी। इसके अलावा बिहार के सभी हॉस्टल भी बंद रहेंगे। आपको बता दें कि तत्काल प्रभाव से 21 जनवरी तक सभी स्कूलों को बंद किया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में दफ्तरों के लिए जारी गाइडलाइन में हुआ संशोधन, जानिए पाबंदियों में क्या हुआ नया बदलाव। जी हाँ, बिहार में कोरोना संक्रमण के गहराते संकट को देखते हुए सरकार ने अब पाबंदियां बढ़ा दी है। राज्य भर में गुरुवार रात से नाइट कर्फ्यू लागू कर दिया गया है। वहीं दफ्तरों के लिए भी नियम बनाए गए हैं। मंगलवार की शाम मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक हुई, जिसमें पटना समेत सभी जिलों की आई रिपोर्ट पर मंथन किया गया। बुधवार को एक बार फिर कोर ग्रुप की बैठक हुई और सख्ती बढ़ाने पर फैसला हुआ। सरकार के द्वारा जारी गाइडलाइन में गुरुवार को संशोधन किया गया है। बिहार सरकार के गृह विभाग ने गुरुवार को एक आदेश जारी किया है, जिसमें प्रदेश में 6 जनवरी से लागू किए गए गाइडलाइन में संशोधन किया गया है। सभी सरकारी और गैर सरकारी कार्यालय को 50 फीसदी उपस्थिति के साथ खोलने की अनुमति दी गई है। ये आदेश 4 जनवरी को जारी किया गया था, जिसे 6 जनवरी से लागू होना था। सरकार ने इस गाइडलाइन में कुछ सेवाओं को इस आदेश में छोड़ दिया था। गुरुवार को इस सूची में एक और सेवा को जोड़ा गया है। जी हाँ, यानी अब जिन विभागों पर सख्ती लागू नहीं रहेगी उनमें जिला प्रशासन, पुलिस, होमगार्ड, कारा, सिविल डिफेंस, विद्युत आपूर्ति, जलापूर्ति, स्वच्छता, फायर ब्रिगेड को शामिल किया गया है। इसके साथ ही कई अन्य सेवा भी इस सूची में है। अगली बड़ी खबर, बिहार में कोरोना की जबरदस्त लहर, पटना में 1407 नए केस, प्रदेश में तेईस सौ नवासी संक्रमित मिले। जी हाँ, बिहार में कोरोना की तीसरी लहर बेकाबू होती जा रही है। बिहार में संक्रमण का एक बार फिर से बड़ा विस्फोट हुआ है। राज्य के अंदर पिछले 24 घंटे में तेईस सौ उन्यासी नए मरीज मिले हैं, जबकि राजधानी पटना में 1407 मरीजों की पहचान हुई है, जो अब तक का सबसे बड़ा कोरोना विस्फोट है। जिस तरह से संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़ रही है वो बेहद ही चिंताजनक है। लापरवाही एकमात्र कारण है जिसके कारण आज यह स्थिति देखने को मिल रही है। आपको बता दें कि पटना के अलावा गया में 177, मुजफ्फरपुर में एक कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले हैं। वहीं सारण में बावन, वैशाली में पैंतीस, बेगूसराय में इकहत्तर, मधुबनी में छत्तीस, मुंगेर में बीस, दरभंगा में चौबीस, भागलपुर में सत्ताईस, समस्तीपुर में इकतीस कोरोना पॉजिटिव मिले हैं।
बड़ी खबर, बिहार में शुरू हो चुकी है हाड़ कपाने वाली ठंड, पचवा ने बढ़ाई कनकनी, अगले चार दिन तक पूरे बिहार में कोल्ड डे। जी हां, आगामी चार दिन तक पूरे बिहार में कोल्ड डे की स्थिति रहेगी। प्रदेश के अधिकतर इलाके में पछुआ चलने से न्यूनतम और अधिकतम तापमान और नीचे आएगा। उत्तरी और दक्षिणी बिहार सामान्य रूप से मध्यम और घने कोहरे की चादरें ओढ़े रहेगा। आपको बता दें कि हिमालय की बर्फबारी और पछुआ ने गंगा के मैदानी इलाकों में ठिठुरन बढ़ा दी है। बड़ी खबर, बिहार में कोहरा के बीच बारिश का अलर्ट। पश्चिम बिहार के 11 जिलों में 10 जनवरी तक हो सकती है बूंदाबूंदी, दो से तीन दिनों में फिर बढ़ेगा तापमान। जी हाँ, प्रदेश में 8 जनवरी के बाद बिहार के 11 जिलों में बारिश होने का अनुमान है। मौसम विभाग के मुताबिक उत्तर पश्चिम बिहार के पाँच जिले पश्चिमी चंपारण, सिवान, सारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज और दक्षिण पश्चिम बिहार के छह जिले बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद और अरवल में मौसम का प्रभाव थोड़ा अधिक दिखाई पड़ेगा। इस दौरान इन ग्यारह जिलों में अगले दो से तीन दिनों में हल्की और बूंदाबांदी हो सकती है। अगली बड़ी खबर, नीतीश कुमार को तेजस्वी ने फिर साथ आने का दिया ऑफर। आरजेडी ने कहा खरमास के बाद बिहार में बड़ा खेला। जी हाँ, राज्य की मुख्य विपक्षी पार्टी ने जातिगत जनगणना को आधार बनाकर नीतीश कुमार को फिर साथ आने का ऑफर दे दिया है। इतना ही नहीं, पार्टी ने यहां तक कह दिया है कि खरमास के बाद बिहार की सियासत में बड़ा भूचाल आने वाला है। आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने गुरुवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि नीतीश कुमार को जातिगत जनगणना के वादे पर आगे बढ़ना चाहिए और यदि कोई मंत्री उनकी बात नहीं मानता तो हटा देना चाहिए। उन्होंने यह भी कहा कि यदि सरकार के सामने कोई संकट आता है तो आरजेडी साथ देने को तैयार है। आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष ने जो बातें इशारों में कही है उसे पार्टी के प्रवक्ता ने बाद में मीडिया के सामने और स्पष्ट किया है और कहा कि तेजस्वी यादव नीतीश का साथ देने के लिए तैयार है और खरमास के बाद बिहार में बड़ा भूचाल आने वाला है। अगली बड़ी खबर, बिहार पुलिस फॉरेस्ट गार्ड भर्ती के लिए होने वाली शारीरिक दक्षता परीक्षा स्थगित। जी हाँ, केंद्रीय चयन परिषद ने पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के अधीन फॉरेस्ट गार्ड और फॉरेस्टर के पद पर भर्ती होने के लिए होने वाली शारीरिक परीक्षा व शारीरिक दक्षता परीक्षा स्थगित कर दी है। यह परीक्षा 10 जनवरी से 12 जनवरी 2022 तक होने वाली थी। कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों के मद्देनजर यह फैसला लिया गया है। अगली बड़ी खबर, बंद हुआ पटना का महावीर मंदिर, लेकिन मिलेगा प्रसाद। आज से ऑनलाइन दर्शन देंगे महावीर, नैवेद्यम के काउंटर रहेंगे खुले। जी हाँ, सरकार के निर्देश के बाद आज से पटना जंक्शन स्थित महावीर मंदिर भक्तों के लिए बंद हो गया है। अब भक्त महावीर मंदिर के दर्शन ऑनलाइन कर सकेंगे। सरकार के निर्देश के बाद आज से पटना सहित पूरे बिहार के धार्मिक स्थल बंद कर दिए गए हैं। उसी आदेश के तहत पटना स्थित महावीर मंदिर भी भक्तों के लिए बंद कर दिया गया है, लेकिन जो भक्त भगवान हनुमान जी का दर्शन करना चाहते हैं वो जियो टीवी पर लाइव दर्शन कर सकते हैं। पटना का महावीर मंदिर उत्तर भारत का पहला मंदिर है जहां दिन भर जियो टीवी पर लाइव प्रसारण किया जाता है। इसके अलावा आपको बता दें कि महावीर मंदिर के प्रवेश द्वार और निकास द्वार के समीप स्थित नैवेद्यम काउंटर शाम आठ बजे तक खुले रहेंगे। राज्य सरकार ने दुकानों को इस समय तक खोलने की अनुमति दी है। इसी समय पर आप नैवेद्यम प्रसाद ले सकते हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार के मंत्री जनक राम नित्यानंद राय पॉजिटिव, पटना में तीन माह का मासूम भी संक्रमित, एनएमसीएच में भर्ती। जी हाँ, बिहार में कोरोना की स्थिति विस्फोटक हो गई है। पटना में सबसे बड़ा हॉटस्पॉट बन गया है। राज्य में पिछले 24 घंटे में तेईस नए मामले आए हैं। वहीं बीजेपी के राज्यसभा सांसद राकेश सिन्हा भी संक्रमित हो गए हैं। उन्होंने ट्वीट करके लिखा है कि कल जांच में कोरोना पॉजिटिव आया है, संपर्क में आए लोग जांच करा ले। साथ ही केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय और मंत्री जनक राम की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। वहीं पटना में तीन माह का मासूम भी संक्रमित मिला है, उसे एनएमसीएच में भर्ती कराया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड ने मैट्रिक के परीक्षार्थियों को दिया अंतिम अवसर, इस तारीख तक जमा कर दे फीस। जी हां, बिहार बोर्ड ने मैट्रिक और इंटर परीक्षा की तिथि जारी कर दी है। इस वर्ष मैट्रिक की परीक्षा में शामिल होने जा रहे कैंडिडेट को पंजीयन एवं परीक्षा शुल्क जमा करने का अंतिम अवसर दिया गया है। बता दें कि परीक्षार्थी 10 जनवरी तक यह शुल्क जमा करने का समय दिया गया है। इस तारीख तक शुल्क जमा नहीं करने वाले परीक्षार्थियों को बोर्ड की ओर से एडमिट कार्ड जारी नहीं किया जाएगा। जानकारी के अनुसार सत्रह फरवरी से मैट्रिक की परीक्षा आयोजित होने वाली है, जहां अब तक बड़ी संख्या में छात्रों का निबंधन एवं परीक्षा शुल्क अभी तक जमा नहीं किया गया है। लेट फी और एग्जाम फी के लिए बिहार बोर्ड बार बार जिला शिक्षा अधिकारियों, स्कूल के प्रिंसिपल और कैंडिडेट से आग्रह कर चुका है, लेकिन अभी भी हजारों परीक्षार्थियों ने बोर्ड को परीक्षा शुल्क जमा नहीं किया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में बगैर मास्क के निकले तो देना होगा फाइन, गाड़ी भी होगी जब्त। जी हाँ, तीसरी लहर को लेकर नई बंदिशें लागू होने के बाद कल से राजधानी पटना में सख्ती भी देखने को मिली है। पटना में अगर आप मास्क के बगैर घर से बाहर निकले तो आपको फाइन देना पड़ेगा। इतना ही नहीं, अगर किसी गाड़ी में मास्क के बगैर लोग सफर करते पाए गए तो उस गाड़ी को भी जब्त किया जा सकता है। पटना के डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने स्पष्ट कर दिया है कि कोरोना नियंत्रण के लिए किसी भी तरह की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इसके अलावा सार्वजनिक स्थल पर बगैर मास्क के अगर कोई व्यक्ति पाया गया तो धावा दल उसे फाइन करेगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में सभी खेल प्रतियोगिताएं कैंसिल, सरकार ने राज्य में सभी खेल गतिविधियों पर लगाई रोक, आयोजन से लेकर प्रशिक्षण तक पर रोक। जी हाँ, बिहार में स्कूलों से लेकर अन्य सभी खेल प्रतियोगिताओं और गतिविधियों पर तत्काल प्रभाव से रोक लगा दी गई है। सरकार के अपर सचिव दीपक आनंद ने वैश्विक महामारी के संक्रमण को रोकने के लिए जिलों में स्थित आउटडोर तथा इंडोर स्टेडियम खेल परिसर में खेल को स्थगित करने का आदेश दिया है।
इसमें खेल के आयोजन और प्रशिक्षण को तत्काल प्रभाव से रोक दिए जाने का आदेश का शत प्रतिशत पालन कराने को कहा गया है। अगली बड़ी खबर, पंजाब में पीएम मोदी की सुरक्षा में चूक, सख्त एक्शन के पक्ष में नीतीश कुमार, जानिए क्या बोले बिहार के सीएम। जी हां, पंजाब में पीएम नरेंद्र मोदी की सुरक्षा में हुई चूक पर बिहार के सीएम नीतीश कुमार ने चिंता जाहिर की है। उन्होंने गुरुवार को बयान जारी करके कहा है कि यह चिंताजनक, निंदनीय और दुर्भाग्यपूर्ण है। बिहार के मुख्यमंत्री ने भी यह कहा कि भविष्य इस तरह की घटना दोबारा ना हो, इसके लिए जांच के बाद दोषी लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। अगली बड़ी खबर, इग्नू दिसंबर टी 2021 एग्जाम कोविड के कारण हुए स्थगित। जी हां, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय ने कोविड 19 मामलों में बढ़ोतरी के कारण दिसंबर 2021 की टर्म एंड परीक्षाओं को स्थगित कर दिया है। 20 जनवरी से 23 फरवरी तक होने वाली दिसंबर टी परीक्षा 2021 को अगले नोटिफिकेशन के लिए स्थगित कर दिया गया है। इग्नू की नोटिफिकेशन में कहा गया है कि छात्रों को सलाह दी जाती है कि वे परीक्षा संबंधित जानकारी और अपडेट के लिए विश्वविद्यालय की वेबसाइट IGNOU dot A C dot in को लगातार देखते रहे। और अंत की बड़ी खबर, यूपी पुलिस रेडियो विभाग में बम्पर भर्ती, 2400 से ज्यादा पदों पर निकली वैकेंसी। जी हां, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड ने रेडियो संवर्ग में युवाओं के लिए बम्पर भर्ती निकाली है। यूपी पुलिस के रेडियो विभाग में करीब 2500 वैकेंसी निकाली गई है। कर्मशाला कर्मचारी में 120, सहायक परिचालक के तेरह और प्रधान परिचालक प्रधान परिचालक हेड ऑपरेटर यांत्रिक के लिए 936 पद है। तीनों तरह के पदों के लिए आवेदन की प्रक्रिया 20 जनवरी 2022 से शुरू होगी। इच्छुक उम्मीदवार U double P B P B dot government dot in पर जाकर 28 फरवरी 2022 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। आवेदन फीस जमा कराने की अंतिम तिथि भी 28 फरवरी 2022 ही है। आज के लिए आपका सवाल बताया कि पंजाब में पीएम मोदी की सुरक्षा में हुए चूक में जिम्मेदार कौन है? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।